तारक मेहता के सेट पर हुई मारपीट, क्या दिशा वकानी की भी हुई थी इंसल्ट? Bawri ने बताई शॉकिंग बातें। सभी को हंसाने वाला शो तारक मेहता का उल्टा चश्मा विवादों में घिरा हुआ है। जेनिफर मिस्त्री ने शो के प्रोड्यूसर असित मोदी पर तो कई आरोप लगाए। इसी बीच शो में Bawri का किरदार निभा चुकी एक्ट्रेस Monika Bhadoriya भी सामने आई और उन्होंने मेकर्स की पोल खोली। Monika Bhadoriya ने हाल ही में खुलासा किया कि शो के प्रोडक्शन हेड अक्सर अभिनेताओं के साथ लड़ते थे और एक बार हाथ भी उठाया था। उन्होंने सेट पर टॉक्सिक कल्चर के लिए सोहेल रमानी को जिम्मेदार ठहराया। अमर उजाला की रिपोर्ट के मुताबिक मोनिका ने कहा, वो सभी के लिए असभ्य हैं और कभी-कभी इस व्यवहार के कारण वो कलाकारों के साथ विवाद में पड़ जाते हैं। भले ही वो कलाकारों के साथ इतने झगड़े में उलझे हुए हैं, फिर भी वो प्रोडक्शन हेड हैं और ये भी एक वजह है कि कलाकार शो छोड़ रहे हैं। मोनिका ने खुलासा किया कि एक कलाकार के साथ सोहेल ने सेट पर मारपीट की थी। उन्होंने कहा, एक अभिनेता था जिसे अपनी मां के लिए दवाइयां भेजनी थी और वो सेट पर देर से पहुंचे। सोहेल ने उन पर चिल्लाना शुरू कर दिया और उन्होंने अपना हाथ भी उठाया और वहां काफी बवाल हो गया। मैं इस घटना की चश्मदीद हूँ। हालांकि मोनिका ने अभिनेता के नाम का खुलासा नहीं किया और बताया कि अब वो अभिनेता शो छोड़ चुके हैं। ये बात पूछे जाने पर कि क्या शो में दया का किरदार निभाने वाली एक्ट्रेस दिशा वकानी के साथ भी ऐसा व्यवहार किया गया था, इस पर मोनिका ने जवाब दिया, शायद हो सकता है। अभिनेत्री ने कहा कि साफ तौर पर वो इस बारे में टिप्पणी नहीं कर सकती, लेकिन उनका कहना है कि अगर आपको कोई इतनी अच्छी फीस देकर सेट पर बुलाना चाहता है और आप तब भी नहीं आना चाहते तो और क्या कारण हो सकता है। वेल, आपको कितना शौक लगा मोनिका की बातों को सुन, बताइए हमें कमेंट सेक्शन में और देखते रहिए tellymasala.